नमस्ते भारत, नमस्ते किसान। मैं GANESH KISAN आज हूँ चालीस गाँव वरखेड़े।
तहसील चालीसगांव।
तहसील चालीस गाँव है। यहाँ पे कुछ अपना रेवा का प्लांट लगा था। रेवा?
जी नहीं।
रेवा जी नहीं। आइए किसान से ही समझते हैं। यहाँ पे इन्होंने रटून रखा हुआ है। पहले तो मैं किसान से समझना चाहूँगा कि उनका परिचय और क्या रेवा के लगाने के बाद इनको क्या <clears throat> यील्ड में क्या फ़र्क दिखा और क्या उनको यील्ड आई पिछले साल की। आपका नाम, मोबाइल नंबर बताइए।
नमस्कार, मैं रविंद्र एकनाथ गवारे, चालीसगांव वरखेड़।
ये कौन सा पौधा लगा हुआ है और कब
जी नाइन रेवा का है।
कब लगा हुआ था ये?
बा पंद्रह अगस्त
पंद्रह अगस्त 2020।
बीस।
पूरी कटिंग हंड्रेड परसेंट हो गई।
हाँ नाइन्टी नाइन परसेंट का बिल्कुल पच्चीस।
मतलब ये तो जून जुलाई में ही ख़त्म हो गया होगा अभी।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
अभी रटून रख दिया है।
हाँ।
<laughs> सर के ऊपर रटून भाग गए। लेकिन थोड़ा मैं ये समझाना चाहूँगा आपको कि नाली पाली कंसेप्ट पे आप जाइए यहाँ पे सत्तर तीस कंसेप्ट, जैसे आप Bkisan को <laughs> हाँ तो नाली पाली पे अगर ज़्यादा रहता तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता आपको, इससे भी बेटर आता।
झिकझाक लगा ले मैंने अभी। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा।
रेवा को अगर लगाना है और Bkisan को अगर समझना है तो सत्तर तीस पे जाना है। सत्तर परसेंट जगह पौधों के लिए और तीस परसेंट जगह हमारे चलने के लिए। अभी यहाँ पे उल्टा हो गया, तीस परसेंट जगह हो गई पौधे को और सत्तर परसेंट जगह हो गई हमें चलने के लिए।
वो देखो। बराबर।
तो ये यही द्वंद्व मिटाने के लिए शायद मैं भी आप तक नहीं पहुँच पाया अभी तक।
ये डिस्टेंस बड़ा रखने का ना, ये नली का कम रखने का।
लाइन से लाइन पाँच फीट और पौधे से पौधे की दूरी सात फीट।
बराबर।
और ये जो नाली हम निकाल रहे हैं तो इसको छोड़ना है, इसको निकालना है, लेकिन इसको सेंटर से निकालना है, इसको पूरी नहीं निकालना है।
बराबर बराबर।
तो ये पूरा बेड सत्तर और ये वाला जो भी रहेगा थर्टी परसेंट, तो सत्तर तीस कंसेप्ट इसे।
आ गया आ गया।
और ऐसा ये जो कचरा डाला है हर बेड के ऊपर ये कचरा रहेगा, नाली पाली नाली पाली का कंसेप्ट। तो इन पौधों को जड़ों के लिए जगह मिलेगी, बायोमास कार्बन मिलेगा, और ये मट्टी यहाँ पे पूरी रहेगी तो यहाँ पे ढीलापन रहेगा।
बराबर।
तो सेकंड रटून आप फर्स्ट जैसा ले सकते हो, थर्ड भी अच्छा ले सकते हो। यहाँ पे अभी क्या हुआ है, आप अगर देखोगे तो पौधे के चारों ओर मट्टी है, बायोमास कार्बन कुछ नहीं है, और मट्टी कैसी है, टाइट है।
फिट हो गई, कट टाइट हो गई वो।
तो इस टाइटपन में जो रूट डेवलपमेंट होती है वो उस तरह से नहीं होती है जो नॉर्मल मिट्टी में, जो फुडरी मिट्टी में होती है।
वो नहीं होती। बराबर बराबर।
तो ये चीज़ें अगले साल से न्यू, जो आप अभी अपने साथ, आपके साथ अभी किसान जुड़ रहे हैं, Bkisan आपके साथ आ गया यहाँ पे, और पिछले डेढ़ ये एक साल से आप जुड़े हुए हो, तो इस साल में कुछ नई थीम आपको लॉन्च करनी पड़ेगी।
बराबर। बराबर। इनका बेनिफिट मिला, वो झिकझाक बोले तुमने, इसका बेनिफिट मिल गया।
हम्म। <laughs> क्या?
पहले से तो हमारा वो कमल टूट सकता था,
हम्म हम्म।
हम्म हम्म।
ये जो पहले हम पाँच बाय छः यानी एक लाइन टू लाइन लगाते थे ना इसकी वजह से ये जिगजैग लगाने की वजह से ये कमल टूटना कम हो गया।
अच्छा, बराबर। और यील्ड में क्या फ़र्क आया?
आया आया अच्छा वजन में भी अच्छा आया।
एवरेज भी आया।
हाँ अच्छा
अ, यहाँ पे शायद जो किसान बोलते हैं कि वादा, तो वादा कैसा था?
अच्छा।
वादा बढ़िया था, मतलब वादे के ऊपर ही केला बिकता है तो।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ आज भी एक आधा लुंगर बचा होगा तो देख सकते हैं अपन।
ओके,
हाँ।
चलिए अच्छी बात है आपकी मेहनत। और इस साल में बहुत ज़्यादा बारिश होने
बारिश की वजह से यहाँ तक यहाँ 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 तक पानी था।
<laughs> अरे वाह, मतलब बा
हम्म पानी आता था। दो महीने तक पानी था कंप्लीट भरा हुआ था।
अच्छा, यहाँ पे पानी भरा हुआ था। हम्म, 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 हम्म। ठीक है, अभी रिपेयरिंग वगैरह आप कर लो यहाँ पे जो भी है। अभी इसमें करना क्या है, एक दो चार ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ ताकि इस मट्टी को हम ढीली कैसे करें।
बराबर।
भैया <clears throat> इसे एसिड ट्रीटमेंट करना है। एसिड में क्या, एक हज़ार पौधों के लिए सौ लीटर पानी, एक लीटर सल्फ्यूरिक एसिड,
सल्फ्यूरिक एसिड
और जिस दिन पूरे दिन की लाइट हो, अभी शायद यहाँ पे तार भी कटे हुए हैं आपके, तो जिस दिन अभी लाइट मिलेगी उस दिन ये प्रक्रिया कर लीजिए।
बराबर बराबर।
तो इसको पानी भरण बोलते हैं।
हाँ।
पानी भरण की प्रक्रिया ड्रिप से अप्लाई करना है, चार से पाँच घंटे कंटिन्यूस पानी चलाना है।
पानी
तो पौधे में जो पीलापन है, जो कुछ रुका हुआ है, थम गया है, तो ये तुरंत चुटकी जैसा ये भागना शुरू कर देगा।
बराबर।
पूरी हरियाली और बेड के ऊपर जितना सैचुरेट मटेरियल है, जितना क्लोरीन है, उतना ख़त्म हो जाएगा और बेड आपका पाव के जैसा फूल जाएगा एक आठ से पंद्रह दिन में।
बराबर।
और उतने में पौधा अपनी नई जड़ें, हाँ, और पौधा अपनी नए जड़ें डालेगा बाहर, तो फिर आपने उसको न्यूट्रिशन वैल्यू दे देना है।
नरमास आ जाएंगी बेड में। मिल जाएगी।
तो न्यूट्रिशन वैल्यू के लिए मैं आप मेरे से संपर्क कर अपने आप अपटेक करेगा, बढ़िया बढ़िया रिजल्ट आएगा, एकदम बढ़िया।
और आप, अपने आप अपटेक हो जाएगा ना फिर। हाँ रूट डेवलप हुआ कि वो खाद ले सकता।
ओके, ठीक है, थैंक यू भारत.
हाँ हाँ धन्यवाद सर।